नमस्कार दोस्तों, ग्लोबल कॉलेज थावड़ा के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं RAJENDRA KHICHAR आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मैं आपके सामने REASONING की क्लास लेकर उपस्थित हूँ। अपन ने पिछले वीडियो में सांकेतिक भाषा से रिलेटेड यानी कोडिंग डिकोडिंग से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन किए थे। एक, एक टाइप था उसमें अक्षर से अक्षर का कोड अक्षर के रूप में और उसमें योग पर आधारित, घटाव पर आधारित, अ, के क्वेश्चन अपन ने किए थे। आगे अपन आज क्वेश्चन, अ, करेंगे जोड़ तथा घटाव पर आधारित, यानी योग और घटाव दोनों के कंबाइंड रूप से क्वेश्चन आए तो कैसे आएँगे। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास कुछ उदाहरण के साथ, और उदाहरण करेंगे अपन। देखो ये रहा आपके सामने सवाल, अक्षर का कोड अक्षर के रूप में। मैंने फर्स्ट क्लास में भी बताया था आपको कि इसमें बहुत सारे टाइप आते हैं। अक्षर का कोड अक्षर के रूप में, शब्द का कोड शब्द के रूप में, अक्षर का कोड संख्या के रूप में, अ, वाक्य का कोड वाक्य के रूप में। उनमें से पहला टाइप अपन लेके चल रहे हैं अक्षर का कोड अक्षर के रूप में, और उसके अपन उदाहरण कर रहे हैं। पहला अपन ने किया था योग पर आधारित, दूसरा किया था घटाव पर आधारित, आज तीसरा है जोड़ तथा घटाव पर आधारित या जोड़ व घटाव पर आधारित क्वेश्चन है। आएगा तो कैसे आएगा, तो स्टार्ट करते हैं। देखो हल करना कैसे आपको हल करना है। जैसे एग्जाम में सवाल ऐसे आएगा, ये यहाँ पे दिया हुआ है, आपको दिखाई दे रहा होगा आसानी से। एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल देखो एग्जाम में जो सवाल आएगा उसमें कैसे लिखा हुआ होगा वो ये मैंने शॉर्ट में लिख रखा है क्योंकि वो पूरी रामकहानी लिखने की जरूरत नहीं है। शॉर्ट में अपन हल करेंगे और शॉर्ट में ही मैंने लिख रखा है यहाँ पे। तो देखो क्वेश्चन एग्जाम में कैसे आएगा, मैं वो एक बार लैंग्वेज बोल देता हूँ। क्वेश्चन एग्जाम में ऐसे आएगा, किसी निश्चित कोड भाषा में B E L O W, B E L O W को D C N M I Y लिखा जाता है, D C N M Y लिखा जाता है। तो उसी निश्चित कोड भाषा में एफ ए टी ए एल को क्या लिखा जाएगा, एफ ए टी ए एल को क्या लिखा जाएगा। ठीक है, तो अपन देखो स्टार्ट करते हैं। कैसे आपको एग्जाम में देखते ही कैसे पता लगेगा कि भाई ये कौन से टाइप का सवाल है और कैसे अपन इसको हल करें। तो टाइप आप जब इसकी नंबरिंग करोगे तो पता लगेगा। तो नंबरिंग करनी है इसकी, पहले ये दो नंबर पे आता है, ये तीन नंबर पे आता है, सॉरी ये पाँच नंबर पे आता है। एबीसीडी में पाँच नंबर पाँच नंबर पे आता है ई, फिर एल आता है बारह नंबर पे, पंद्रह नंबर पे ओ आता है, तेईस नंबर पे डब्ल्यू आता है, चार नंबर पे डी आता है, तीन नंबर पे सी आता है, चौदह नंबर पे एन आता है, तेरह नंबर पे एम आता है और पच्चीस नंबर पे वाई आता है। नंबर देते ही आपके देखो काफ़ी चीज़ें समझ में आ जाएगी। यहाँ देखो दो से पहले अक्षर को पहले से देखना है। दो से हो रहा है पाँच, दो से चार हो रहा है, सॉरी दो से चार हो रहा है तो भाई कितना जुड़ रहा है? जुड़ रहा है दो, ठीक है। फिर देखो पाँच से तीन हो रहा है, पाँच से तीन हो रहा है तो कितना घट रहा है? यहाँ पे आपका घट रहा है दो, दो जुड़ रहा है, दो घट रहा है, तो ऐसा हो सकता है, सीरीज बन रही है। फिर देखो बारह से चौदह हो रहा है तो दो जुड़ रहा है। फिर देखो पंद्रह से तेरह हो रहा है, पंद्रह से तेरह हो रहा है तो यहाँ घट रहा है, कितना घट रहा है भाई? दो घट रहा है। फिर देखो तेईस से ये पच्चीस हो रहा है, तेईस से पच्चीस हो रहा है तो कितना जुड़ रहा है? दो जुड़ रहा है। तो पहले दो जुड़ा, फिर दो घटा, फिर दो जुड़ा, फिर दो घटा, फिर दो जुड़ा। तो आप भी इसमें ऐसे ही करोगे, आप ऐसे करोगे तो देखो कैसे इसका नंबर दे दो, नंबर दोगे तो एफ़ आता है छह नंबर पे, ए आता है एक नंबर पे, बीस नंबर पे टी आता है, एक नंबर पे ए आता है और बारह नंबर पे क्या आता है? एल आता है, बारह नंबर पे एल आता है, ठीक है। तो अपन पहले क्या करेंगे, पहले इसमें दो जोड़ेंगे, क्योंकि यहाँ पे देखो दो जुड़ा हुआ है, दो जोड़ेंगे तो भाई क्या हो जाएगा, छह और दो आठ, आठ नंबर पे क्या आता है, एच आता है, आठ नंबर पे एच आता है। फिर दो घटाएँगे तो अब एक में से दो घटा नहीं सकते, तो एक को मैंने पिछली क्लास में भी आपको बताया था कि इसमें सांकेतिक भाषा में ए बी सी डी है वो ए से जेड और जेड से ए यानी चक्र में चलती है। तो एक ए को आप 27 नंबर का अक्षर भी ले सकते हो, क्योंकि 26 अक्षर तो जेड तक होंगे और 27 नंबर का कौन सा हो जाएगा, ए हो जाएगा, 28 का हो जाएगा बी, उनतीस का हो जाएगा सी, इस प्रकार आगे चलता रहेगा। तो 27 में से दो घटाएँगे, 27 में से दो घटाएँगे तो क्या बचेगा, 25 नंबर का वाई, तो एच वाई दो आ गया अपना। फिर अपने यहाँ पे प्लस दो करेंगे तो 20 प्लस दो बाईस नंबर पे क्या आएगा, 22 नंबर पे वी आएगा। फिर माइनस दो करेंगे तो वही वाई आएगा। फिर प्लस दो करेंगे तो 12 प्लस दो चौदह नंबर पे क्या आ जाएगा, एन आ जाएगा, ठीक है। आपको दिखाई दे रहा होगा आसानी से H Y V Y N, तो लिख देता हूं यहाँ पर एच वाई वी वाई और एन इसका क्या हो जाएगा, कोड हो जाएगा। नंबर देखिए आसानी से आप इसको कर सकते हो।
तो आसानी से हल किया आपने, इसमें प्लस दो माइनस दो का नियम लग रहा था तो जोड़ भी हो रही है और घटाव भी हो रहा है, साथ साथ में लग रहा है दोनों नियम। अगला क्वेश्चन अपन लेते हैं, अगला सवाल देखो ये रहा। अगला सवाल आपका है S H A K E, S H K E को लिखा जाता है F I D D X, F I D D X लिखा जाता है। तो पहले नंबर दे लो भाई, ये है 19 नंबर पे, 8 नंबर पे, 1 नंबर पे, 11 पे और 5 पे। ये हो जाएगा 6 पे, 9 पे, 4 पे, 4 पे और 24 पे। ठीक है, नंबर देने से ही नियम का पता लगेगा, नंबर देने से नियम का पता लगेगा। नीचे आप अगर आपको दिखाई नहीं दे रहा है तो ये रहा देखो। अब यहाँ पे देखिए एस से एफ को देखेंगे पहले, तो 19 से 6 हो रहा है, 19 से 6 हो रहा है तो भाई 19 से 6 होने के लिए तो कितना घटना चाहिए, 13 घटना चाहिए। ठीक है, फिर 13 घट के देखो 8 से 9 हो रहा है तो एक जुड़ रहा है, तो ये तो ऐसी तो कोई सीरीज नहीं बनती, ऐसी सीरीज नहीं बनती तो फिर आप पीछे वाले अक्षर को फर्स्ट वाले अक्षर से यानी लास्ट वाले अक्षर को फर्स्ट वाले अक्षर से देखेंगे। तो यहाँ देखो 5 से क्या हो रहा है, 6 हो रहा है, 5 से 6 हो रहा है, 5 से 6 हो रहा है, यहाँ 5 से 6 हो रहा है तो कितना जुड़ रहा है भाई, प्लस एक हो रहा है। फिर 11 से 9 हो रहा है, 11 से 9 हो रहा है तो भाई कितना घट रहा है, 2 घट रहा है, एक जुड़ रहा है, 2 घट रहा है, ऐसे चल सकता है, है ना, 1 2 सीरीज में आ रहा है। फिर 1 से हो रहा है 4, तो कितने जुड़ रहे हैं, 3 जुड़ रहे हैं। अब देखो क्रम एकांतर क्रम में आ रहे हैं, एक जुड़ रहा है, एक घट रहा है, फिर एक जुड़ रहा है, लेकिन एक एक बढ़ रही है, है ना, संख्या एक एक बढ़ रही है, 1 2 3। फिर देखो 8 से हो रहा है, 8 से 4, 8 से 4 हो रहा है तो कितना घट रहा है, 4 घट रहा है, 4 घट रहा है, तो एक जुड़ रहा है, 2 घट रहा है, 3 जुड़ रहा है, 4 घट रहा है, फिर 5 जुड़ेगा, तो 5 जुड़ेगा क्या, देखो देखे यहाँ 19 से 24 हो रहा है, 19 से 24 कब होगा, जब 5 जुड़ेगा तभी तो होगा। तो नियम लग रहा है एक जुड़ रहा है, दो घट रहा है, तीन जुड़ रहा है, चार घट रहा है, पांच घट, पांच जुड़ रहा है, है ना। इस प्रकार एक जुड़ेगा, फिर अगला घटेगा, फिर जुड़ेगा, फिर घटेगा। तो अगले इस इसमें इसका कोड निकालते हैं, इसका कोड निकालेंगे तो देखो नंबर दे लेते हैं सोलह एक, फिर आ जाएगा सोलह, फिर पांच, फिर अठारह। तो यहाँ अठारह में क्या करें, पहले एक जुड़ रहा था ना, देखो एक जुड़ रहा था, यहाँ एक जुड़ रहा था तो एक जोड़ेंगे, अठारह प्लस एक उन्नीस, उन्नीस नंबर पे क्या आता है, एस आता है, ठीक है। फिर दो घटाएंगे क्योंकि दो घट रहा था वहां पे, पांच में से दो घटाएंगे तो तीन, तीन नंबर पे क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा।
फिर तीन जोड़ेंगे तीन जोड़ेंगे तो सोलह प्लस तीन, उन्नीस नंबर पे क्या आ जाएगा? एस आ जाएगा। फिर चार घटाएँगे तो भाई एक में से चार कैसे घटेगा? तो बार बार ये स्टेप आ रहा है और मैं भी बता रहा हूं आपको कि घटेगा कैसे। घटेगा ऐसे कि आपको ध्यान रखना है एबीसीडी है वो चक्र में चलती है, ए से जेड, ए से जेड और जेड से ए, ठीक है। तो ए जो अक्षर है वो 27 नंबर का भी है और एक नंबर का भी है, ठीक है। तो 27 में से चार घटाएँगे, 27 में से जब चार घटाएँगे तो कितना बचेगा? 23, और 23 नंबर पे क्या आएगा? डब्लू, ठीक है। फिर देखो यहाँ पे 16 में कितना जोड़ दें? पांच जोड़ दें, 16 और पांच कितना हो जाएगा? 21 हो जाएगा। तो 21 नंबर पे आपका क्या आ जाएगा? यू आ जाएगा, ठीक है। इस प्रकार आपको हल करना है, बहुत ही सिंपल है, नंबर दोगे तो आसानी से आप याद कर सकते हो। अगला सवाल अपन लेते हैं। अगला सवाल देखो ये रहा, अगला क्वेश्चन आपके सामने यह है। इसमें देखो I N H A L E का कोड दिया हुआ है J P E W Q K, तो आपको बताना है M I S U S E का, ठीक है। तो पहले उसका नंबर दे लेते हैं, इसका नंबर देंगे तो ये नौ नंबर पे, ये चौदह पे, ये आठ पे, ये एक पे, ये बारह पे, ये पांच पे, ये है दस पे, ये है आपके सोलह पे, ये पांच पे, तेईस, सत्रह और ग्यारह, ठीक है। अब आप फर्स्ट अक्षर से फर्स्ट को देखोगे, फिर सेकंड को सेकंड से, अगर इधर से नहीं होता है तो सेकंड लास्ट को फर्स्ट से देखेंगे, ठीक है। अगर नहीं होता है तो तब की बात है ये। तो पहले को पहले से देखते हैं, तो देखो पहले को पहले से देखने पर प्लस क्या हो रहा है? प्लस एक हो रहा है। मैं इसको इधर लिख देता हूं ताकि अपने बीच में नहीं आए। प्लस एक हो रहा है, फिर हो रहा है यहाँ पे प्लस दो, प्लस दो हो रहा है। फिर देखो यहाँ पे माइनस तीन हो रहा है, तो ऐसा चल सकता है, दो प्लस के दो माइनस के हो सकते हैं, है ना। यहाँ पे माइनस तीन। फिर यहाँ पे देखो ए से डब्ल्यू हो रहा है, तो ए से डब्ल्यू यानी एक से तेईस आ रहा है, एक से तेईस यानी एक कितने नंबर का अक्षर है? सत्ताईस नंबर का अक्षर है। सत्ताईस से डब्ल्यू होना, सत्ताईस से तेईस होना, क्या घट रहा है? चार घट रहा है। तो पहले दो जुड़े फिर दो घटे, एक दो जुड़े तीन चार घटे। फिर देखो यहाँ पे अब पांच और छह है वो जुड़ने चाहिए, है ना। तो बारह से सत्रह हो रहा है तो पांच जुड़ रहा है ना। फिर देखो यहाँ पे पांच से ग्यारह हो रहा है तो क्या हो रहा है? छह जुड़ रहा है, छह जुड़ रहा है, ठीक है। इस लाइन को मैं थोड़ा नीचे कर देता हूं ताकि आपको पता रहे, ये दिख रहा नहीं होगा आपको।
यहाँ पे छह जुड़ रहे हैं भाई, छह जुड़ रहे हैं, ठीक है। अब इसमें भी आपको ऐसे ही करना है, इसमें ऐसे करना है, देखो नियम देख लो आप, plus one plus two minus one minus four plus one plus sorry minus three minus four, फिर प्लस फाइव प्लस सिक्स, यानी दो संख्याएँ जुड़ रही है, फिर अगली दो घट रही है, फिर अगली दो जुड़ रही है, और एक एक बढ़ रहा है संख्या में, एक दो तीन चार पाँच छह ऐसे बढ़ रही है। तो इस उदाहरण को अपन ऐसे ही करेंगे। और आगे देखो इसमें मिशु का और इसका ऑप्शन अंक अंक देते हैं इसके कितना है, तेरह नौ उन्नीस इक्कीस उन्नीस और पाँच, ठीक है। पहले क्या करना है, पहले प्लस एक करना है, पहले प्लस एक करना है। देखो इसमें पहले प्लस एक हुआ है ना, तो पहले प्लस एक करना है और पहले से पहला अक्षर आना चाहिए, तो प्लस एक करेंगे तो चौदह नंबर पे क्या आ जाएगा, एन आ जाएगा, चौदह नंबर पे आ जाएगा आपका एन। फिर प्लस दो करना है, प्लस दो करेंगे तो ग्यारह नंबर पे क्या आ जाएगा, ग्यारह नंबर पे आ जाएगा के। फिर माइनस तीन करना है, माइनस तीन हो रहा है ना, तो माइनस तीन करना है, तो माइनस तीन, उन्नीस माइनस तीन, सोलह नंबर पे क्या आ जाएगा, पी आ जाएगा। फिर आपके माइनस चार करना है, इक्कीस माइनस चार करेंगे, इक्कीस माइनस चार, सत्रह नंबर पे क्या आएगा, क्यू आएगा। फिर प्लस पांच करना है, प्लस पांच करेंगे, उन्नीस प्लस पांच, चौबीस नंबर पे क्या आएगा, एक्स। फिर प्लस छह करना है, पांच और छह ग्यारह, ग्यारह नंबर पे क्या आएगा, के। तो आपका उत्तर हो जाएगा N K P Q X K, इस प्रकार आपका उत्तर आएगा, ठीक है। आ रहा होगा समझ में आपको, बहुत ही सिंपल है। अगला अपन लेते हैं, अगला सवाल देखो ये रहा, सॉरी इसके उदाहरण इतना ही है। अगला अपन टॉपिक लेते हैं विपरीत अक्षरों पर आधारित, ठीक है। विपरीत अक्षरों पर आधारित देखो कैसे होगा, तो यहाँ पे आप जब इस प्रकार का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप नंबर दोगे, सबसे पहले काम अपना नंबर देने का रहेगा। नंबर दोगे तो चार, अठारह, इक्कीस, सात, उन्नीस, फिर यहाँ पे तेईस, नौ, छह, बीस और आठ। अब देखो इसमें कोई भी नियम नहीं लगेगा, न जोड़ का लगेगा, न घटाव का लगेगा, न क्रॉसिंग पर आधारित, तो फिर वो विपरीत आधारित ही रहेगा, ठीक है। यहाँ चार से तेईस हो रहा है, चार से तेईस घटके हो सकता है भाई, जुड़ के तो बहुत लंबा हो जाएगा, इतना बड़ी संख्या जुड़ती नहीं है, अक्षर का कोड अक्षर के रूप में ध्यान रखना है। तो घटके हो सकता है, घटके कैसे हो सकता है कि जो डी है वो 26 के बाद चार जोड़ दो, 26 और चार कितना है, 30 नंबर का अक्षर है ये, 30 में से सात घट गए तो 23 नंबर का हो गया, 30 में से सात घटे, फिर 18 में से 9 घटे तो 9 हो गया, सही है। सात नौ ग्यारह तेरह सत्रह ऐसे चल सकता है ना, ग्यारह तेरह पंद्रह सत्रह इस प्रकार हो सकता है। इक्कीस से छह हो रहा है, इक्कीस से छह कब हो सकता है भाई, इक्कीस से छह हो सकता है, देखो छह कौन से नंबर का अक्षर है? बत्तीस नंबर का अक्षर है, ठीक है? बत्तीस में से आप क्या घटाओगे? ग्यारह। बत्तीस में से ग्यारह घटाओगे तो आ जाएगा इक्कीस वैसे भी। और फिर यहाँ पे सात से बीस हो रहा है, सात से बीस कब होता है? सात कितने नंबर का अक्षर है? इकतीस नंबर का अक्षर है, इसमें से तेरह घटाएँगे जब, इकतीस में से तेरह घटाएँगे तो बीस थोड़ी होगा, नहीं होगा। तो ये नियम नहीं लग रहा है इसमें। फिर पीछे से उन्नीस से तेईस, उन्नीस से तेईस देखेंगे तो जुड़ रहा है चार, फिर सात से नौ दो जुड़ रहा है, चार जुड़ रहा है, दो जुड़ रहा है, फिर इक्कीस से छह हो रहा है। तो यहाँ कोई नियम नहीं, सारे नियम फेल है। सारे नियम फेल हो तो अपने लिखे थे विपरीत अक्षर। जो फ़र्स्ट क्लास है कोडिंग डिकोडिंग की, उसमें आप देखना इसी चैनल पर फ़र्स्ट क्लास है कोडिंग डिकोडिंग की, तो उसमें आप देखना, उसमें मैंने बताया था विपरीत अक्षर और उनको रटना बताया था। तो विपरीत अक्षरों में क्या है, देखो डी का विपरीत अक्षर क्या है, डब्ल्यू, दूध वाला लिखवाया था। आर का विपरीत अक्षर क्या है, आई, इंडियन रेलवे लिखवाया था। यू का विपरीत अक्षर क्या है, एफ, फादर अंकल लिखवाया था। जी का विपरीत अक्षर क्या है, T, GT road, Grand Trunk Road, Sher Shah Suri द्वारा निर्मित लिखवाया था। एस का विपरीत क्या है, एच है, हैंडसम यानी पूठरा लिखवाया था, है ना। तो ध्यान रखना आप, ये विपरीत अक्षरों पर आधारित है। तो एस का विपरीत, यहाँ पे भी आप बता दो, एस का विपरीत क्या होगा, एच होगा। टी का विपरीत क्या होगा, जी होगा। ओ का विपरीत क्या होगा, एल होगा, लव लिखवाया था। आर का विपरीत आई और ई का विपरीत क्या होता है, वी. ये विपरीत अक्षर आपको रटने पड़ेंगे, ठीक है, तब ये आ जाएगा। आसान क्वेश्चन है एकदम, विपरीत अक्षर ध्यान में होने चाहिए। वैसे ही आपको क्वेश्चन को देखते ही पता लग जाना चाहिए, डी का विपरीत डब्ल्यू है ना, आर का आई, यू का एफ, जी का टी, एस का आ एच। तो आप इसका आसानी से लिख सकते हो। अगला क्वेश्चन देखो, अगला है इंस्टेंटली का B O G M Z G H M R लिखा हुआ है। तो यहां देखते हैं, देखो आई, आई का बी थोड़ी है, विपरीत अक्षर नहीं है। तो वाई का बी है क्या, वाई का बी है, देखो वाई का बी विपरीत अक्षर है, बॉय लिखा था, B Y boy, A J Z आज लिखा था, ए और जेड को आज लिखा था। एल का ओ होता है, अभी बताया था, टी का जी होता है, एन का एम होता है, ए का जेड होता है, टी का जी होता है, एस का एच होता है, एन का एम होता है और आई का क्या होता है, आर होता है। तो यहां भी विपरीत अक्षर लिखने हैं। सी का क्या होता है, एक्स, क्रक्स लिखवाया था, है ना, उदाहरण भी दिया था, क्रक्स किसे बोलते हैं, तो ध्यान रखना है। ओ का क्या होता है, एल होता है, एम का होता है आपका एन, पी का होता है के काला पानी, एल का ओ होता है, ई का वी होता है, टी का जी होता है, ई का वी होता है, एल का होता है विपरीत अक्षर ओ और वाई का विपरीत अक्षर होता है बी। तो इस प्रकार आपका कोड बन जाएगा X L N K O V G V O B. ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखो ये रहा, हाउस का आपको दिया हुआ है S L F H V. तो देखो दिखाई दे रहा है एच का विपरीत क्या होता है, एस होता है, ओ का विपरीत अक्षर क्या होता है एल, यू का क्या होता है एफ, एस का क्या होता है एच और ई का क्या होता है वी, एवरी. तो डब्लू का क्या होता है भाई, डब्लू का दूध वाला यानी डी होता है, ओ का एल होता है, आर का आई होता है, एल का ओ होता है और आई का आर होता है। तो आपका उत्तर हो जाएगा D L I O R. ठीक है, सिंपल सा है। फिर अगला लेते हैं। अगला आपका एडिंग है क्रॉसिंग पर आधारित। चौथा पांचवा टॉपिक है क्रॉसिंग पर आधारित अक्षर के कोड अक्षर के रूप में, में पांचवा टॉपिक है क्रॉसिंग पर है आधारित। देखो जब कोई भी नियम नहीं लगेगा तो क्रॉसिंग पर आधारित नियम लगेगा, क्रॉसिंग पर आधारित नियम लग जाएगा। जब कोई भी नियम नहीं लगेगा तो क्रॉसिंग पर आधारित नियम लग जाएगा। तो इसमें कैसे पता लगेगा, तो वही आपको नंबरिंग करनी है, नंबर दे दोगे आप तो पता लग जाएगा। तो देखो नंबर देते हैं अपन, हॉस्पिटल लिखा हुआ है तो आठ नंबर पे आता है एच, वो आता है पंद्रह नंबर पे, उन्नीस नंबर पे एस आता है, सोलह नंबर पे पी आता है, नौ नंबर पे आई आता है, टी आता है बीस नंबर पे, एक नंबर पे ए आता है और बारह नंबर पे एल आता है। फिर पी आता है आपका सोलह पे, नौ नंबर पे आई, सत्रह नंबर पे क्यू, बीस नंबर पे टी, इक्कीस नंबर पे यू, दस नंबर पे जे और एम आता है तेरह नंबर पे, दो नंबर पे क्या आता है बी। अब देखो कोशिश करते हैं इनकी, आठ से सोलह हो रहा है तो आठ जुड़ रहा है, ठीक है। फिर अब देखो इसमें ध्यान रखना, आप कभी भी ऐसे नहीं स्टार्ट होता कि भाई छह सीधा इस सात जुड़े आठ जुड़े, इस प्रकार के क्वेश्चन नहीं आते। हाँ सात सात जुड़ सकता है सब सब अक्षरों में, लेकिन ऐसे नहीं हो सकता कि सात आठ जुड़ के दस जुड़े या आठ जुड़ के नौ जुड़े, दस जुड़े, ग्यारह जुड़े, इस प्रकार के अक्षरों में नहीं होते क्योंकि फिर वो लंबा चला जाएगा, है ना। तो इनमें या तो एक दो तीन, दो तीन चार या दो चार छह आठ, तीन पाँच सात नौ, इस प्रकार की संख्याएँ जुड़ती है। तो यहाँ डायरेक्ट देखो आठ जुड़ रहा है, फिर पंद्रह से नौ हो रहा है तो घट रहा है भाई, छह घट गया। तो ऐसा हो सकता है कि आठ जुड़े छह घटे, फिर आठ जुड़े फिर छह घटे, है ना, ऐसे हो सकता है। या फिर आठ जुड़े छह घटे, फिर आपके चार जुड़े, दो घटे, इस प्रकार चल सकता है। तो यहाँ छह घट रहा है तो लग रहा है अभी तो नियम। फिर उन्नीस से हो रहा है सत्रह तो दो घट गया भाई। अब देखो, ये जुड़ रहा था, यहाँ लगातार दो घट रहे हैं तो इस प्रकार का कोई नियम नहीं है। फिर आप पीछे से देखोगे इधर से तो इधर से देखो बारह से सोलह हो रहा है तो चार जुड़ रहा है। फिर एक से नौ हो गया तो आठ तो इस प्रकार का कोई नियम नहीं होता। जब नियम नहीं होता तो आप क्या करोगे, इन अक्षरों को इसके नीचे लिख लो। इसके नीचे लिखेंगे तो लिखेंगे पी आई क्यू टी फिर यू फिर आ जाएगा जे एम और बी ठीक है? फिर इनके नंबर लिखो। इनके नंबर मैं लिख देता हूं, इनके नंबर ले लेते हैं यहाँ पे सोलह, नौ, ये हो जाएगा सत्रह, बीस, इक्कीस, दस, तेरह और दो। अब देखो, ऐसे देखो देखो तिरछा इसको दो दो को, पहले दो दो को ले लिया करो, हो सकता है दो दो से हो जाए। तो देखो पंद्रह से सोलह हो रहा है और आठ से क्या हो रहा है, नौ। क्रॉसिंग पर है, क्रॉसिंग हो रही है दो अक्षरों की। सोलह से सत्रह हो रहा है, उन्नीस से बीस हो रहा है, फिर बीस से इक्कीस हो रहा है, नौ से दस हो रहा है, फिर बारह से तेरह हो रहा है और एक से दो हो रहा है। तो दो दो अक्षरों की क्रॉसिंग हो रही है, दो दो अक्षरों की क्रॉसिंग हो रही है। तो आप भी नीचे वाले में ऐसे ही कर दो। तो पहले मैं इसके नंबर दे लेता हूं, उन्नीस, तीन, नौ, पांच, चौदह, तीन, फिर पांच, फिर उन्नीस। अब देखो इसके कोड लिखेंगे, कोड लिखेंगे तो क्रॉसिंग पर लिखना है तीन एक चार, ऐसे तीन एक चार, यहाँ पे क्रॉस लेना है, तीन एक चार, चार नंबर पे क्या आएगा, डी आएगा, उन्नीस एक बीस, बीस नंबर पे क्या आएगा, टी आएगा, पांच एक छह, छह नंबर पे एफ आएगा, नौ और एक दस, दस नंबर पे जे आएगा, तीन एक चार, चार नंबर पे डी आएगा, चौदह और एक पंद्रह, पंद्रह नंबर पे ओ आएगा, फिर उन्नीस और एक बीस, बीस नंबर पे टी आएगा, फिर पांच और एक छह, छह नंबर पे एफ आएगा। ठीक है, इस प्रकार क्रॉसिंग पर आधारित हो जाएगा ये चार बीस छह दस चार पंद्रह बीस और छह। इस प्रकार वापिस नंबर लिखने की जरूरत नहीं होती अगर आपको याद है तो, और याद तो करना ही है, नहीं तो तीन टॉपिक आपके छूट जाएंगे, ये ध्यान रखना है। बहुत टाइम लगेगा, बाकी के क्वेश्चन भी बर्बाद हो जाएंगे, तो इससे अच्छा है आप इनको क्रमांक को याद कर लो। ठीक है, आगे देखो अगला सवाल, अगला सवाल ये रहा। देखो लिखा हुआ है M O T I O N S का कोड दिया हुआ है V Q O I Q L M. ठीक है, तो आपको बताना है टेबलेट्स का क्या होगा। ठीक है, तो देखो करने कोशिश करते हैं, हल करने की कोशिश करेंगे तो होगा आसानी से। तो तेरह, पंद्रह, बीस, नौ, पंद्रह, चौदह, उन्नीस, पहले नंबर दे लेते हैं। यहाँ पे बाईस, सत्रह, पंद्रह, नौ, सत्रह, बारह और तेरह, ठीक है। नंबर देते हैं। नंबर देके पहले अपना फॉर्मूला यही रहेगा। क्वेश्चन क्योंकि एग्जाम में आएगा तो उसका टाइप का ध्यान आपको नहीं रहेगा, तो आपको पहले पता करना होता है कि भाई ये किस टाइप का है, प्लस वाले का है यानी योग पर आधारित है कि घटाव पर आधारित है, जोड़ या घटाव पर आधारित है, या फिर आपके विपरीत अक्षरों पर आधारित है, कौन सा प्रकार है। तो पहले आप जोड़ वाला देखोगे तो तेरह से बाईस हो रहा है, तो तेरह से बाईस होने के लिए नौ जुड़ना चाहिए, ठीक है। तो डायरेक्ट देखो नौ जुड़ रहा है, मैंने कहा था डायरेक्ट नौ दस इस प्रकार के नहीं जुड़ते हैं ना, ध्यान रखना है। फिर देखो पंद्रह से सत्रह हो रहा है, दो जुड़ रहा है, नौ से डायरेक्ट दो पे आ गया, तो इसी प्रकार की कोई सीरीज नहीं बनती। फिर उन्नीस से बाईस हो रहा है, यहाँ हो सकता है देखो प्लस तीन हो रहा है, प्लस तीन हो रहा है, फिर देखो प्लस तीन हो रहा है, फिर चौदह से सत्रह हो रहा है, चौदह से सत्रह तो यहाँ पे भी प्लस तीन, ठीक है, सही है अभी तक। फिर पंद्रह से पंद्रह यहाँ कुछ नहीं जुड़ रहा है तो नियम फेल है, नियम फेल है तो वही हटा देते हैं इसको, इसको हटा देते हैं। तो फिर क्या लेंगे, दूसरा नियम यह है कि जोड़ घटाव पर आधारित तो यह है नहीं, जोड़ घटाव पर आधारित नहीं है तो फिर क्या है, विपरीत अक्षरों पर हो सकता है। तो विपरीत एम का विपरीत वी होता है क्या, नहीं होता, ई का होता है। एस का विपरीत वी होता है क्या, नहीं होता है, एस का विपरीत एच होता है, है ना। तो फिर अपन इसको इसके नीचे लिखेंगे, इसके नीचे लिखेंगे वी, इसके नीचे लिख दिया मैंने वी क्यू ओ आई, फिर लिखा क्यू एल एम। अब देखो आधा मामला आपको समझ में आ जाएगा यहीं से। देखो यहां हो रहा क्या है, आई का तो आई आ रहा है, ये आ रहा है ना, आई का आई आ रहा है। अब इसको मैंने दो भागों में बांट दिया, यहीं से पता लग गया आई का आई आ रहा है, या यहाँ दो जुड़ के भी आ सकता है, एक जुड़ के भी आ सकता है, आई का आई आ रहा है। जब भी इस प्रकार का सवाल आए क्रॉसिंग पर आधारित तो उसको दो भागों में आपको बांटना होता है। या तो जो पिछला सवाल अपन ने किया था दो दो अक्षरों के क्रॉस हो सकते हैं, तो दो दो अक्षरों के क्रॉस तो देखो यहाँ है नहीं, मैं नंबर दे देता हूं। ये आपके नंबर है बाईस, ये सत्रह, ये पंद्रह, ये नौ, ये है आपका सत्रह, ये बारह और ये तेरह। तो दो दो के देखो बीस से बाईस हो रहा है, दो दो के अगर मैं ले पंद्रह से बाईस हो रहा है, सात जुड़ रहा है, फिर यहाँ चार जुड़ रहा है, तो ऐसा नहीं हो सकता दो दो के क्रॉस में।
समान संख्या जुड़ेगी, ठीक है। तो फिर आपको दो भागों में बांटना होता है, तो या तो छह अक्षर है या आठ, मान लो छह अक्षर है तो उसको बराबर भागों में तोड़ दिया तीन तीन के में। सात अक्षर है तो फिर एक को बीच में रखना है, ये ध्यान रखना है। आठ अक्षर है तो उनको दो दो में तोड़ना है, ठीक है। नौ अक्षर है तो नौ अक्षर वाले को नौ, नौवे अक्षर को आपको क्या रखना है, बीच में रखना है। नौवे यानी बीच में एक अक्षर को रखना है, और दोनों तरफ क्या हो जाएंगे, चार चार हो जाएंगे, तो चार चार आठ और एक बीच वाला हो गया नौवां, ठीक है। अब यहां अपने सात अक्षर है, सात का एक बीच में रख लिया तो आई का तो आई बन रहा है। फिर देखो यहाँ बीस से बाईस हो रहा है तो दो जुड़ रहा है, तेरह से पंद्रह हो रहा है तो दो जुड़ रहा है, और पंद्रह से सत्रह हो रहा है। ऐसे क्रॉसिंग होती है तीन अक्षरों की, है ना, तो तीनों में दो दो जुड़ रहा है। देखो वापिस बता देता हूं, तेरह से पंद्रह हो रहा है, बीस से बाईस हो रहा है और पंद्रह से सत्रह हो रहा है, तो दो जुड़ रहा है। इधर देखो उन्नीस से सत्रह हो रहा है, उन्नीस से सत्रह, फिर पंद्रह से तेरह हो रहा है और चौदह से बारह हो रहा है, तो यहाँ क्या हो रहा है, दो घट रहा है। तो दोनों तरफ अलग अलग नियम लग सकते हैं, यहाँ बीच में को, कोई भी नहीं जुड़ रहा है, तो इसको भी ऐसे ही हल करना है। तो मैं बीच में रख लेता हूं एल को, तो एल का तो क्या लिख दिया मैंने, एल लिख दिया। अब नंबर दे लो बीस, एक, दो, बारह, पांच, बीस और उन्नीस। यहां दो में दो, पहले दो जुड़ने का नियम है तो दो जुड़ने का नियम लगाएंगे तो दो जुड़ेगा पहले, है ना, फिर घटने वाला है। तो यहां दो जुड़ने वाला, दो दो चार हो गया, चार नंबर पे क्या आ गया, डी। फिर इधर बीस प्लस दो बाईस नंबर पे क्या आता है, वी, वी और एक प्लस दो यानी तीन नंबर पे क्या आता है, सी। यहां दो घटने का नियम लगेगा, ये ध्यान रखना है, दो घटेगा, उन्नीस दो घट के सत्रह नंबर पे क्या आ जाएगा, क्यू। बीस दो घट के अठारह नंबर पे क्या आ जाएगा, आर. और पांच दो घट के तीन नंबर पे क्या आ जाएगा, सी। तो आपका कोड हो जाएगा D C V L Q R C, ठीक है। जिनको नहीं दिखाई दे रहा है मैं ऊपर कर देता हूं, देखो ये रहा D C V L Q R C, इस प्रकार करना होता है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपका है फिजिक्स। फिजिक्स का दिया हुआ code X G O S T D J, और फिर आपको पूछा है इंग्लिश का कोड क्या होगा। देखो अब पता है क्योंकि टॉपिक अपन ये पढ़ रहे हैं, तो मैं इसको इसके नीचे लिख लेता हूं, नंबर देके इसके नीचे लिख लेता हूं। तो नीचे लिखता हूं, देखो पहले नंबर दे लेता हूं सोलह आठ पच्चीस, सॉरी उन्नीस, एस आता है उन्नीस नंबर पे, नौ नंबर पे आई आता है, तीन नंबर पे सी और उन्नीस नंबर पे एस। अब इसको नीचे ले आओ, X G O S T D और जे, नंबर दे लो इसके, नंबर दे लेंगे तो ये हो जाएगा आपका चौबीस सात पंद्रह उन्नीस बीस चार और दस, ऐसे नंबर आ जाएगा। फिर हो जाएगा आपका इसको क्या करना, देखो कितने अक्षर है, सात अक्षर है तो बीच में से तोड़ दिया, एक अक्षर को बीच में रख लिया यहाँ पे, तो एस का तो एस ही हो गया। वाई, इधर देखो पी एच वाई का है एक्स जी ओ, तो भाई इसको क्रॉसिंग करना है, क्रॉसिंग करेंगे तो वाई से एक्स हो रहा है, पी से ओ हो रहा है और एच से क्या हो रहा है, जी। तो 25 से 24 हो गया, 16 से 15 हो गया और 8 से कितना हो गया, 7। तो कितना क्या हो रहा है, माइनस का एक हो रहा है भाई, माइनस एक हो रहा है। इधर देखो क्या हो रहा है, 19 से 20 हो रहा है, 19 से 20 तो प्लस एक है, 9 से 10 हो रहा है तो प्लस एक, और सी से यानी 3 से 4 हो रहा है तो प्लस एक हो रहा है। तो आपको भी ऐसे ही करना है, आपको ऐसे करना है। तो 5 नंबर दे दिया मैंने, चौदह और सात, बारह, नौ, उन्नीस और आठ। ऊपर लिख देता हूं, देखो ध्यान रखना, बीच वाला ऐसे का ऐसे ही है, यहाँ इधर प्लस, यहाँ माइनस है, इधर प्लस है, तो ऊपर ले लेते हैं थोड़ा। अब देखो इसके कोड निकालेंगे अपन, कोड निकालेंगे तो वही हो जाएगा आपका बारह का तो बारह ही रह जाएगा, एल का एल, ठीक है। अब देखो क्रॉस करते हैं, क्रॉस करेंगे तो इधर इधर और इधर ऐसे क्रॉस होगा तीन अक्षरों का। यहां क्या करना है, यहां नियम लेना आपको माइनस एक का, तो सात माइनस एक, छह नंबर पे क्या आएगा, एफ आएगा। चौदह माइनस एक, चौदह माइनस एक आएगा भाई आपका तेरह, तेरह नंबर पे क्या आता है, एम। फिर ई माइनस यानी पांच माइनस एक, चार नंबर पे क्या आता है, डी। और फिर यहाँ पे आठ माइनस एक, सात नंबर पे आता है जी। उन्नीस माइनस एक, अठारह नंबर पे आता है आर. नौ माइनस एक, आठ नंबर पे आता है एच। तो ये आपका कोड हो गया F M D L G R H, ठीक है। इस प्रकार क्रॉसिंग के क्वेश्चन करने होते हैं, ये ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखो आप, अगला क्वेश्चन आपके पास ये रहा। इसमें देखो क्योंकि क्रॉसिंग पर आधारित है तो मैं पहले इधर लिख लेता हूं, इधर लिखता हूं, पहले नंबर दे लेते हैं एक छह अठारह, फिर हो जाएगा आपका पंद्रह सोलह नौ चौदह और पांच। इसको नीचे लिख देता हूं U Z L I R K V और एम। अब देखो कितने अक्षर है, दो चार छह और आठ, दो चार छह आठ है, तो आठ वाले में दो दो का नियम लग सकता है। तो पहले नीचे वाले के नंबर दे लो, नंबर देने से पता लगेगा। तो नंबर देते हैं भाई, नंबर देते हैं तो देखो यू आता है इक्कीस नंबर पे, ठीक है, यू आता है इक्कीस नंबर पे, जेड आता है आपका छब्बीस नंबर पे, बारह नंबर पे एल आता है, नौ नंबर पे आई आता है, आर आता है आपका कितने नंबर पे, अठारह पे, ग्यारह पे के आता है, बाईस पे बी आता है और तेरह नंबर पे क्या आता है, एम आता है। अब देखो अगर इसमें दो दो ले में, दो दो ले में तो छह से इक्कीस हो रहा है और एक से जेड हो रहा है, तो ऐसा तो हो नहीं सकता। तो भाई चार चार ले में, दो दो के बाद में चार चार ही बचता है, तो मैं इसको दो भागों में तोड़ देता हूं, चार चार में, ठीक है। चार चार में तोड़ेंगे तो यहां देखो यहां क्या हो रहा है, पंद्रह प्लस छह इक्कीस हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होगा, ध्यान रखना आप। यहां देखो कुछ अलग है नियम, देखते हैं देखिए क्या है। यहां एक से इक्कीस नहीं हो रहा है, क्या नियम हो सकता है? दो दो का, तीन तीन का, या दो अक्षरों को बीच में लिया हुआ, अठारह से इक्कीस हो रहा है, तो अठारह से इक्कीस में क्या होगा, माइनस हो जाएगा। माइनस कितना होगा, सात, सात माइनस होगा। इधर नहीं होगा ये, कोई दिक-, अ, कोई नियम नहीं लग रहा है इसमें। तो एक बार मैं इसको हटा देता हूँ लाइन को, क्योंकि ये चार चार में तो नहीं टूटेगा, चार चार में नहीं टूटेगा तो फिर देखो इसमें क्या है, कोई भी नियम नहीं लग रहा है ना, तोड़ने पर भी नियम नहीं लग रहा है। दो दो अक्षरों को साथ में लेंगे, दो दो अक्षरों को ले लेंगे, दो दो अक्षरों को साथ में ले लो, दो दो अक्षरों को साथ में लेने पर देखो, क्योंकि आप जब संख्याओं को देखते रहोगे तो नहीं समझ में आएगा। पहली बार में देखो मेरे को भी यहाँ पे नहीं आया क्वेश्चन। तो अब कैसे करेंगे, एफ से यू हो रहा है, एफ से यू हो रहा है और ए से क्या हो रहा है, जेड। तो एफ का याद करो विपरीत अक्षर क्या होता है, यू होता है, और ए का विपरीत अक्षर क्या होता है, जेड होता है। तो विपरीत अक्षर से क्रॉसिंग हो रही है, ये भी ध्यान रखना है। तो कंफ्यूज हो सकते हो, नंबर लगाने से नहीं हो रहा है यहाँ पे। तो फिर मैंने क्रॉसिंग का देखा तो क्रॉसिंग पर आधारित हो रहा है। दो दो अक्षरों का ओ का एल होता है, एल का विपरीत ओ होता है ना, और आर का आई होता है, आई का आर होता है, पी का के होता है, ई का वी होता है, एन का एम होता है। तो आप यहाँ पे भी ऐसे ही कर सकते हो। ऐसे करेंगे तो देखो नंबर देने की जरूरत ही नहीं, दो दो को तोड़ दो, दो दो को तोड़ेंगे तो एस का एफ होता है और सॉरी you का एफ होता है और एस का क्या होता है, एस का एच होता है, पी का होता है आपका के और एल का होता है ओ, ए का जेड होता है और एच का क्या होता है, एच का एस होता है, ई का वी होता है और टी का होता है जी। तो इस प्रकार ये विपरीत अक्षरों पर भी आधारित है और क्रॉसिंग पर भी आधारित है, तो मिश्रित क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस प्रकार का सवाल भी एग्जाम में आ सकता है। तो एक मिनट के लिए जब आपको कोई क्वेश्चन मान लो आता नहीं है, एक बार में नहीं आ रहा है, तो उस क्वेश्चन को कुछ समय के लिए यानी एक दो मिनट के लिए छोड़ दीजिए, तो वो दिमाग में फिर घूम के आएगा। ऐसे अगर अपन लेके बैठ जाएं तो फिर नहीं होगा। यही REASONING और मैथ की प्रॉब्लम है कि अगर अपन किसी क्वेश्चन, कोई क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है और उसको आपको लेके बैठ जाते हो उसी समय से जब से नहीं आ रहा है, तो वो नहीं होगा। एक बार दिमाग को रिलैक्स कीजिए, एक मिनट में वापस वो आपको आ जाएगा। तो ये था अपने अक्षर के, अक्षर का कोड अक्षर के रूप में, जिसमें टाइप थे ये जो मैंने आपको पढ़ा दिए हैं। और आगे की क्लास अपन अक्षर का कोड संख्या के रूप में मैं लेकर आऊंगा आपके सामने। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।